आप सब्सक्राइब नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube चैनल सरकारी भारत में दोस्तों जैसा कि आप सभी को पता है कि CDP की क्लासेस आपके लिए स्टार्ट हो चुकी है आज लगवग यह जो क्लास है वह आपकी 14 मी क्लास होगी यह 15 मी क्लास होगी तो CDP को हम करा रहे हैं प्रीवियस यह के कोश्चन पेपर से अगर बात करें पेपर की तो CDP का जो जुल कर रहे हैं यह जो पेपर है यह है आपका चार दो 2023 का साड़े नौवजे यह पेपर इस्टार्ट हुआ था जिस केंडिडेट का है किसी भी कंडिडेट का हो उससे आपको क्या लेना देना बस यह पेपर है और इस पेपर में CDP हम कराएंगे बाकि और सब्जक्ट के सॉलू तो यह सारे के सारे आपका जो पार्ट है चाहें पेडागोगी का हो यह सीडीपी का हो यह नुमेरिकल विश्ट पार्ट हो उन सभी को हम आपको बिल्कुल फ्रियोप कोस्ट कराएंगे और वो भी ऑथेंटिक सॉर्सेस से जो के आपके पेपर में एक बहुती ज्यादा महत पुण भुमे का निवाने वाले हैं तो सीडीपी का सीटेट की खास बात है कि सीटेट के अंदर सीडीपी जो आती है वो लगवग उसके कॉंसेप्ट सेम है टॉपिक सेम है वहीं से रेपीटेड आते है और लेंग्वेज का थोड़ा वड़ डिफरेंस आपको क्वेशन के लेते रहेगा इसका वेणिफिट लीजेगा यह सबसे बड़ी बात आप लोगों के लिए है तो चलिए चाट करते हैं पहला कुशन आपकी स्क्रीन पर है फर्स्ट कुशन आपकी स्क्रीन पर है हिंदी और इंगलिस मैं दोनों में कर देता हूं ताकि आप लोग इसको पड पूचा है आपको CDP के अंदर ये बात ध्यान रखनी है कम से कम आपके 4-5 question लगबक 5 question ऐसे होंगे जिसमें आपका not लगा होगा या आपसे जो negative answer पूचा होगा आप लोग positive अगर वहां पर लगाया है तो आपका answer गलत हो जाए यह बहुत बड़ी mistake होती है students के थूप तो आप आपको इस बात पर थोड़ा सा ध्यान देना पड़ेगा यह आपके 4-5 नंबर गटावड़ी यहीं पर हो जकती है तो आपसे not पूचा है विकास के वारे में कौन सा कतन सही नहीं है देके विकास के वारे में बोला जाता है विकास जिसको हम बोलते हैं development और इसके वारे में सिकी और बातावन के गुड़नफिल के बराबर होता है development तो डवलपमेंट का फॉर्मूला आप लिख सकते हैं यह डिट्री एंड इन्वायर्मेंट तो डवलपमेंट के वारे में बताया जाता है कि development एक क्रमिक प्रॉसेस है क्रमिक प्रक्रिया है यह लगातार चलने वाली बुडवर्थ साब ने दिया था और यह कौन थे बिवारेश्टिक थे यह टेट वगरा के एक जम मैं पुछ लेता है बुडवर्थ कौन थे तो बिवारवादी थे ठीक तो आनुवन से की और बातावन के सहीयोग से अंत्य किरिया से विखास बच्चे का होता है क्रमिक होत हैं बिक्सित होते हैं बच्चे विकास अभी चाकरत क्रमिक होता है यह वी बात मैंने अभी वोली थी क्रमिक होता है एक तरीके से रिलेटिवली और ली होता है यह अनुवन सिक्ता विकास का एक मात्र कारण है एक मात्र कारण नहीं है विकास का दूसरा कारण है वह आपका ही क्या है तो आपने देखा होगा माता-पिता के जीन सोते हैं वो बच्चे के इंदर कढ़ आ जाते हैं इसका मतलब उनसे ताल्मेद वच्चा खाता है कभी-कभी तो देखने को मिलता है चेहरा बिल्कुल वो ग्रेजुली चलता है धीरे धीरे चलने वाली प्रक्रिया है continuous process है क्रमिक गती से चलने वाली है भिविन धरों पर चलने वाली ए भिविन धरों पर चलता है तो यही option सही हो जाएगा क्योंकि आपसे पूछा था कौन सा कतन सही नहीं है तो सही कौन सा नहीं है आनुवन सिक चलिए नेक्स्ट क्वेशन आपके स्क्रीन पर है लगाईये क्या होगा मानिवी यह चमता हैं जैसे कि बुद्धी हुई समस्या समाधान यानि कि प्रॉब्लम सॉल्विंग हुई समाल उचनात्म फिंकिंग हुई का सापेच रूप से विकास के किस छेत्र के अंत्रगत अध्यन किया जाता है चाहें बुद्धी की बात करें इंट्रीज़न्स की बात करें प्रॉब्लम इसका आध्यन किया जाता है तो ऑपसें सारेरिक संबेगात्मक संग्यान अत्मक और नैतिकता मेरे बताइए व्लूम्सiconomy के अनुसार बताएंBS कि टेक्शोनोमी 10 लूम्स की टेक्श Initiatives और इसमें टीन आसपेक्ट बताई थे और तीन बीकास होना है और एस इमोचनल सकते हैं प्रिया में विक्साइब Gustav थेखने को आपको मिलता है सम्मेग आतमक बी देखने को मिलता है और नैतिक यानिके नैतिकता भी देखने को मिलती है नैतिकता के वारे में बात की थी किसने नैतिकता का सिध्धान दियाता कोहल वर्ग ने सार दिखिए यहां पर अगर बुद्धी की बात की जाए इनटेलियंस की बात की जाए एनलोजी की बात पिजाए रनेटियों की बात की जाए problem solving, समस्याओं को समाधान करने की बात की जाए समालोचनात्मक चिंतन की बात की जाए बात बच्चा चिंतन कर सके कोई भी ऐसी problem हो जिस पर बच्चा खुद चिंतन कर सके खुद का बिचार रख सके तो ऐसी जो अवस्ता होंगी उसमें सिर्फ एक ही काम आएगा संग्यानात्मक और संग्यानात्मक का मतलब भी होता है किसी चीज के बारे में जानना किसी के बारे में जानना ऐसे बोल दो बारे में जानना तो किसी के बारे में होता है संग्यानात्मक जहां बच्चा संग्यान का का यूज करे अपने संग्यान का अपनी बुद्धी का प्रयोग करे अपना चिंतन करे वहां कौन सा होगा संग्यान अत्मक विकास होगा जो कि आपका ओप्स नंबर थर्ड इस्तवाल का बिल्कुल सही हो जाएगा क्लियर है नेक्स्ट कोशन आपकी स्क्रीन पर है चलिए अविकत्त्हं और दूसरा है कारण यानि की स्ट इस्टेटमेंट को भी देखना है और इसके अनुसार आपका अंसर यह भी चेक करना है लिए देखेंट लिए करें देखिए है केवल और केवल बोला है स्कूली सिच्छा जबकि बच्चे का भिकास होता है बच्चे जो इसके अंदर आपका परिवार आ जाता है बच्चे का जो परिवार होगा क्योंकि कहा जाता है बच्चे की पहली जो अध्यापिका होगी बच्चे की पहली जो टीचर होगी उसके मां होती है उसके बाद उसके पिता जी फिर घर वाले तो यह होते हैं दूसरी बात कि तो आरनी कौली और आपके निया Аंव त्यबर हुड यानि आसपऱोस देखने को मिलता है , आज सेकंड्री कि बात करें बात करें से जुर्ड़े जो दुत्यक संसता होती है समाजी करणकी भी हिस तो उटमें आपका देखने को मिलें तो वहां पर मीडिया देखने को मिल जाएगा यहां पर जैसे अब दिश्चत सरा आपको पढ़ा रहे हैं आप क्लास ले रहे हैं तो यह भी एक सेकंडरी एजंसी का काम करेगा और यहां पर अगर हम बात करें क्लास को पुश्चा द्वार रहएं सेकंडरी एजंसी का पार्ट होता है क्योंकि उसमें परवार आसपर परस का करते मिलती हैं मीडिया की देखने इजनसी दोनों ही भक्षे की जो सच्चा है उस में बड़ी महत्पड बोमिका नेवाती है तो यह इस्टेटमेंट तो गलत हो गया अब आपसे देखे ए और डौनों सही है तो ये तो बात गलत हो गई शही है ये भी बात गलत हो गई पढ़ने की जरुती नहीं थी दूसरे वाले अप Project आउ synthesis हो गया A और डौनों गलत है अब R को देख लिए ना हो तो भी आपका प्रक्रिया नहीं होता है जो कि आपका ये भी स्टेटमेंट गलत होगा तो ये भी स्टेटमेंट आपका क्या हो जाएगा गलत हो जाएगा चलि नेक्स्ट क्वेशन आपके स्क्रीन पर है चलि इंगलिस में थोड़ा सापको देखने को मिल जाएगा यहाँ पर चलि बताइए क्या होगा अंसर बहुत सारे स्टूडेंट अवीतक अंसर नहीं दे रहे हैं आप लोग कमेंट वोक्स में आंसर लिखा कर आंसर नहीं लिखोगे आपका घटा होगा यह आपके उपर डिवेंट करता है चलिए एच पर जीन प्याजे इंडिविजल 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 कॉंटिविजल कीप सर्चिंग फॉर असॉलूशन टू अचीव ए स्टेट आफ वाकी क्वेशन को हिंदी में पढ़ सिद्धान दियाता इन्हों ने बोला कि ब्यक्ति किस अवस्था को प्राप्त करने के लिए समस्या समाधान समाधान की निरंतर खोज करने में लगा रहता है यह है बाई सा बहुत जवर्दस्त सवाल जीन प्याजे की बात कर लेते हैं थोड़ी से तो इन्हों ने एक पुस्तक लिखी थी दा लेंग्वेज अफ दा था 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 यह इनकी पुस्तक है और यह जो पुस्तक लिखी थी 1923 में लिखी थी इनकी बात करें तो इन्हों ने खूज वरं निर्माण का सिध्धांत दिया था यह भी कोशे आपसे पूच लेता था और वगेरा के एक जांब में बहुत पूच्ता है खूज वरन इर्माण का सिध्धांत किसने दिया था खूज वर निर्माण का promets के दिया ता dieser की बात करें तो यह कौन थे मनोवैझ्ञानिक थे मनोवैग्ञानिक तो इन्होंने संग्यानत में विकास का सिध्धान दिया, पुस्तक लिखी थी The Language of the Thought of the Child 1923 में लिखी गी थी खोच बन निर्मान का सिध्धान दिया था, मनो विज्ञानिक थे, कहां के थे, तो ये थे वाई सब स्विजर लेंड के वही स्विजर लेंड, वही स्विस बेंड, जहां पर हमारे देश के बड़े-वड़े नेता, काला धन लेके, शमा कर देते हैं, थिक तो ये कहां के थे, स्विजर लेंड के थे, और इन्होंने दो तीन बाता है कहीती मैं उन बातों को थोड़ा सा बता देता हूँ बसे एक कोशन और पूछलेता है तो विकास आत्मक को विग्यान इप विकास आत्मक मनोविज्ञान का इनको जनक कहा जाता है यह भी कोशन आपसे पूछ लेता है विकाश अत्मा अपनुविज्ञान का जनक कौन है तो जीन प्याजे जाव है इन्हों ने एक बात कहीती एक बात कहीती आत्म सात्तिकरण आत्म सात्त करण और एकमडेशन यानि के समायोजन के बारे में कि आत्म सात्त करण का मतलब क्या होता है आत्म सात्त करण का मतलब क्या होता है यह वाँ समझेगा आत्म सात्त करण इसे बोलते हम एसीमलेशन क्या बोलते हैं भाई एसीमलेशन बोलते हैं आत्म सात्त करण को क्लियर है तो आत्म सात्त करण यानि कि एसीमलेशन इसका मतलब होता है पूर्व ग्यान से नए ग्यान को जोडना पूर्व ग्यान से नए ग्यान को जोडना तो आत्मसात्वर्ण यान कि assimilation का मतलब क्या हो था पूर्व ज्यान से नए ज्यान को जोडना इसके बाद आता है संच माय यूजन जिसको वोलते हैं माले अर्पकॉंडेशन एको मोले depressiva समाय योजन क्या होगा तो इसका मतलब होता है जो आपका पूर्व ग्यान है पूर्व ग्यान मैं परिवर्तन करके परिवर्तन करके नए ग्यान का सरजन करना तो आपके दो पॉइंट हो जाएंगे assimilation और accommodation assimilation का मतलब होता है जो आपका पूर्व ग्यान है उसमें नए ग्यान को जोड़ना और accommodation का मतलब होता है जो आपका पूर्व ग्यान है जो आपने सीख रखा है जो बच्चे ने सीख रखा है उसके अंदरगत अगर कुछ खामिया है तो उनका परिवर्तन कीजिए और उन परिवर्तन के आदार पर नई ग्यान का सरजन करना ही आपका क्या कहलाता है एकमेडेशन कहलाता है जिसे हम समायोजन कहते हैं और इन दौनों के जो बीच की कड़ी होती है इन दौनों के बीच की कड़ी को हम बोलते हैं क्या इन दौनों के बीच की कड़ी को बोलते हैं और संतुलन क्या बोलते हैं शन्तुलन कहते हैं जिसे हम एक्वलेरेशन कहा कहते थे हैं क्या यहां पर यही पूछाता द्यृती किस अवस्ता को प्राप्त करने के लिए चो समाधान की रिन्तर inaçãoर कोच करने में लगा रहता है तो आंस़ाएगा आपका शन्तुलन हो जाएगा स 158まぁ कोई क्या गलाता है समंजन honor origin कirus तो आपका aanशर होगा क्या यह संत्लन हो जाएगा जीन प्याजे ने कforward और और कहीद दिस बच्चा सक्रिऔ का निर्माता होता है स्क्रिया और कहलाते हैं तो यह बी आपके कौस्ण आप पूस सकता है चली नैक्स्ट क्वेशन देख लेता है नेक्स्ट क्वेशन आपकी स्क्रीन पर है ये वाला क्वेशन काफी अच्छा है बहुत ही ज्यादा जवर्दस्त सवाल है इसका अंसर लगाईए आप लोग और ये क्वेशन ये मालीजे के हर एक्जामनेशन में आपसे पूछा जाता है इसके बात करें तो जीन प्याजे ने दिया था मैं वही बात कर देता हूं जीन प्याजे के द्वारा इसकी बात की गई थी इसके बात बात करें तो जीन प्याजे साब ने संग्यानत्मक विकास का सिध्धान दिया था इस संग्यानत्मक विकास के सिध्धान के तुरू इन्होंने चाल चरणों की बात की थी पहला चरण था जिसे हम बोलते हैं संबेदी गत्यात्मक चरण इसके जो है संबेदी गत्यात्मक चरण इसका दूसरा नाम है इंद्रिय गामक अवस्ता तो यह आप से पूछ सकता है इसके जो ओमर सीमा होती है वो जीरो से दो वर्स तक का जो बालक होता है बच्चा होता है इस स्रेडी में रखा गया है, sensory motor stage में, इसके बाद बात आती है, पूर्व संक्रियात्मक अवस्ता की तो ये होता है, दो से साथ वर्स का जो बच्चा होता है, उसे हम बोलते हैं, पूर्व संक्रियात्मक अवस्ता के चरण में प्रवेश कर चुका है, इसके बाद बात करते ह है, मूर्व संक्रियात्मक अवस्ता, जो संक्रियात्मक अवस्ता की अंतरगत आ जाता है, और इसके बाद जो अंतिम चरण होता है, बो होता है, आपचारिक संक्रियात्मक अवस्ता, जिसे हम अमूर्व संक्रियात्मक अवस्ता के नाम से भी जानते हैं, ये होती है, आपक बच्चा निगमनात्मक तरक बच्चा 10 साल तक का बच्चा तो तरक कहां कर पाएगा इतना ज्याजा तरक नहीं कर सकता दस साल तक का बच्चा वो भी यही इस का आंसर हो जाएगा कि परकलबनात्मक निगमनात्मक जो तर्क है किस चरण के अंतरगत आएगा तो आपका आपका आपशारिक संक्रियात्मक वस्ता के अंतरगत आएगा और किस वर्स का वच्चा होगा 11-16 वर्स का वच्चा होगा आपसे ऑप्शन के अंतरगत इसको भी दे सकता था मुर्च संक्रियात्मक वस्ता की बात करें तो यहां पर बच्चे के अंतरगत सरचन की भावना पैदा हो जाती है आपने छोटे-छोटे बच्चे देखे होंगे और वो छोटे-छोटे-छोटे पानी है और इस ग्लास के अंदर भी आदा लीटर पानी है लेकिन जो बड़ा ग्लास है उसमें पानी की मात्रा आपको बच्चे का इतना ज्यादा होती है इसी बावना होती है सरचचण की बावना । और सास से ग्यारे वर्स की वस्ता में बच्चे के अंदर कर्ण्यर्विशन की भावना आ जाती है, सरच्षन उसके अंत्रगत आ जाता है, क्लियर, संवेदी का आपना कवस्ता की बात करें, तो बच्चा अपने सेंसे से यहाँ पर चीजा को सीखता है, जैसे eyes, eye के through, ear के through, fingers के through, यहाँ पर इनका use करता है, अपने senses का use, यहाँ पर बच्चा करता है, clear, तो यह भी question आपसे पूछ सकता है, तो second वाला आपका सही हो जाएगा option, चलिए, next question, जादूई सवाल, बता दो मेरे यार, क्या होगा, उत्तर, चलिए भई, क्या होगा answer बताओ, यह जीन प्याजे साब आज खा जाएंगे, मुझे ऐसा लग रहा है, पेपर में भरबर के दिया है, किस ने दिया है, यह देने वाले ने दिया है, सीटेट की खासवात यह है, कि जीन प्याजे बाइगास की कोलवर्ग, साथाट नमबर यहीं से पक्का हो जाता है आपका, बाकी बलोंस टैक्सोनामी कर लो, अलवर्ड वंडूरा कर लो, एक दो और हैं बड़वर साब को कर लो, थोड़ा अधिगम के वारे में सीख लो, सी अच्छे किरियाओं की और भढ़ना आरंब कर देते हैं, अगर्डिंग तो द जीन प्याजे स्थेयोरी औफ कोगनिटिव डवलप्मेंट, अट विचे स्टेश, दू चिल्डिन बेगें तू मूव फ्रॉम रिफ्लाक्सिव एक्शन तू इंटर्न इंटेंशनल एक्टिव इस अच्छे करियाओं की और बढ़ना आरंब कर देते हैं, तो फरस्ट ही हो जाएगा सम्बेधि गत्यात्म कवस्ता की अंतरकत ऐसा देखने को मिलता है, सेंसरी मोटर स्टेश की अंतरकत ऐसा देखने को मिलता है नेक्स्ट क्वेशन आपकी स्क्रीन पर है और ये वाला जो सवाल है बहुत ही ज़्यादा जबर्दस सवाल है आप लोग बताएए क्या होगा अंसर पढ़ लीजिए बढ़े धंग से पढ़िएगा इस सवाल को भई क्योंकि कोलवर्ग साब ने बहुत कुछ बोला है इस सवाल के बारे में अगर आप इसको समझ गए तो फिर क्या ही कहने है कर दो हुआ कि झारे हिर चलिव और हाइँ कंच की दूविदा हिंज की डाइलमा हिंज डाइलमा हिंज को सुनने के बाद आट वर्षिया गुर्प्रीत कहता है कि हिंज को पैसा चुरा लिना चाहिए अब आपको हिंज की कहानी पता हों यह यह जुरूत है नतिक तरक्य किस इसथर पर बच्रेस सही और गलत का फैसला व्यकुता कीं चाहतों के आधार पर करते हैं यह वाली बात किस ने कही थी यह जो समровा थो यह बोला है आपका कोलवर्ग नहीं को घुट हो फिसने बोला है हुआ जो कोलवर्ग की बात करें तो यह मनोव ज्यानिक थे और कहां के थे अमेरिका के थे कि यह भी आपसे वोशन पूछ सकता है कि कोलवर्ग कहां के थे तो कोलवर्ग थे अमरीका के किलियर वही कहां के थे अम्रिका के अब हिंच की कहानी को सुल लो हिंच की कहानी थी क्या धरसल ऐसा होता है कि हिंच कोई लड़का होता है लड़का ही समझ लो तो हिंच लड़का होता है उसकी माता जी हो जाती है बीमार अब जब माता जी बीमार हो जाती है तो उसको किसकी जरुत पड़ेगी धवाईयों की जरुत पड़ेगी और सधी की जरुत पड़ेगी उसके पर्षप कई वक्ति वता देता है उनके पास द़ाई है जसे आपकी हो जाएंगी हिस आप जाते हैं पहुंस द humility माता जी की जो स्वास थे हैं वो विल्कुल सही होते हैं वो कहते हैं कि ये वाली जो धवाई है मैंने अपने पूरे जीवनकाल का पूरा का पूरा पैसा लगा दिया मैंने इस पर और मैंने पूरी की पूरी जो मेरी खोच थी जो मेरा एक्सपरियंस था जो मेरा अनुभव थ वो मैंने सब कुछ इसमें लगा दिया अब कंडिशन फस जाती है कि वो जो बैद्यों होते हैं वो हिंज से मना कर देते हैं कि मैं आपको दवाई या उसदी नहीं दे सकता कि widen अब हिंज के सामने विट्र कार की कंडिशन उत्पन होती है पहली कंडिशन यहोति है चाहें तो वह फैसा घटकरे तो पैसा उसके पास धाने उसके जो भी घटकった थी और उसने बता दिया मेरे पास इतना पैसा है लेक dependency मादी पती प्सती है एक तो बसती है कि वह अपनी म क्या करेगा, अगर चोरी करता है, तो उसे जिल जाना पड़ेगा, और चोरी नहीं करता है, तो माता जी का जू स्वास्ति या, वो और ज़्यादा खराब हो जाएगा, तो टेस्तर परामपरावकत सतर चानल करें यहाउसरों करी इसको मतफे में प्र है को प्राक रूद चाहँ ग्रोरिगफ परहां तो तीन प्राकार के इस्तर बमताए कि उल्वर्गफ ने तीन इसतर बताएं प्राक रूडगत प्री कंवेन्शनल स्टेज रूड़िगत गंवेन्शनल स्टेज और उत्तर रूड़िगत जिसे बोलते हैं पॉस्ट कंवेन्शनल स्टेज जो रूड़िगत इसतर होता है जो रूड़िगत होता है जिसे हम प्राक रूड़िगत बोलते है ये चार से दस वर्स की अवस्ता के अंतरगत होता है ठीक और ये जो रूड़िगत होता है कन्वेंशनल होता है ये दस से तेरे वर्स की अवस्ता में देखने को मिलता है और तेरे वर्स से जो ऊपर होता है त कुल मिलाकर को कि इंहों रिख अब पतास के अफ़aty से यह पूरा का कूलवर्ग पढ़ाना कुछ नहीं करना आपको के- कर चैनल पर जाना है चैनल पर आपके डाल देना को धाड़ जाके आपको निकल किया जाएगी वीडियों तो वहां से अब को कोलवर की पूरा का पूरा थियोरी पढ़ लिजेगा क्लियर अब यहां पर देखते हैं तो इस दुविदा में नैतिक तरक के किस इस्तर पर बच्चे सही या गलत का वैसला ब्यक्तिक जरूत और चाहतों के आदार पर करते हैं तो यह होती है आपकी यांत्रिक सापेचिक वीडियो देखकर वहां से आपको क्लियर हो जाएगा चलिए नेक्स्ट क्वेशन आपकी स्क्रीन पर है कि लगा यह लाड़ ले चलिए लगा यह अंसर क्या होगा क्वेशन है आपका लेब बैगोस्की लेब बैगोस्की की बात करें तो इन्होंने सामाजिक सांसिकर्तिक विकास का सिध्धांत दिया था सामाजिक सांसिकर्तिक प्रष्ट भूमी की बात की थी सोश्यो कल्चर की बात की थी नोंने तो लेब बैगोस्की के सिध्धांत को किस तरह का सिध्धांत माना गया है कैसा सिध्धांत माना गया है मनो विशलेशन आत्मक नहीं माना गया है बिवारवादी बुडवर्च साप थे सूचना प्रसंस्क्रण कोई मतलबी नहीं है और आपका एक ही है सामाजिक संस्कृतिक विकास का सिद्धान जो मैंने बूल दिया वही आपको देखने को मिल गया सीटेट वालों से बोलो कि दिच्छ सर्थ के द्वारा जो बोले गए सब्दें कम से कम उनमें डिफरेंस अब करने लग जाए क्योंकि जो भी मैं बोलता हूं वही आंसर देखने को मिलता है तो थोड लाज सांसकर्तिक विकास का सिद्धान ति नहीं दिया था लेब ऐसकी सापने दिया था अरे वही वह चांए यह व्यिसा और बात है यह वह रोटस्त वाली लेब ऐसकी अगेन आगे अरह चलिए लेबस लेब ऑगोसकी के बारे में थोड़ा बहुत बता दें वही आपको बताई देते हैं आप लोगों को पहले Question बढ़ते हैं लेप भैगोस्की की अनुसार बच्चों के संग्यान अत्मक प्रक्रियाओं को किसके माध्यम से सुगमता दी जाती है तो देखिए लेब वैगोस्की की बात करें, तो ये कहां के थे, सबसे पहले हमें ये पता होना चाहिए। रूस के वैज्ञानिक थे रूस के मनो वैज्ञानिक थे मनो वैज्ञानिक और मेरा जूता है जापानी ऐसी बूलते हैं वई सरपे लाल टूपी रूसी फिर वी दिल है इंदुस्तानी तो देखा रूसी सरपे लाल टूपी रूसी फिर वी दिल है इंदुस्तानी तो लेब प्रत्मक पुनरवलन की बात नहीं की गई है प्रतियोगता आप बच्चों के अंदर नहीं कराया तो अच्छा रहेगा आनुवन्जिक विञ्ञाज की बात करते हैं बिल्कुल सही है लेब बैगोश की निसंग्यानत में विकास में भासा को एक बहुत बड़ी भासा को एक ब बात्चीत करता है इन्हों ने बात की थी जो नो प्रॉक्षिमल डवलप्मेंट यानि कि जैड पीडी की बात कि एग लिए को अब प्रॉक्षिमल डवलप्मेंट खोता क्या है इसको समझ लेजे माल लिजे कि एक स्टुडेंट है अब दिच्छे सर के पास पढ़ रहा है तो उसकी उम्मीद किया है कि सीटेट के पेपर में कम से कम 120 नमबर लाए यह उसकी संभावना है कि कम से कम 120 तो मैं लेकर ही आऊँगा लेकिन जब वो पेपर देने जाता है तो उसके जो रियल्ट आ संभावना और यह वास्तिविकता वास्तिविकता तो संभावना और वास्तिविकता संभावना और वास्तिविकता के बीच का जो डिफ्रेंस होता है उसी को बोलते हैं जोन और प्रॉक्सिमल डवलप्मेंट जो अंतर होता है उसी को बोलते हैं समीपस्त विकास का छेत्र क कि नहीं यह वाली बात समझ में आ गई कि नहीं आप लोगों के इनकी जो उम्र सीमा थी वो लगबक 38 साल की उम्र में ही यह निपट गए थे भाई सब मतलब इनका निधन हो गया था कुल मिलाकर जो उम्र थी इनकी 38 साल की यहां पर उम्र देखने को मिली थी MKO का सिद्धान दिया था more knowledgeable other MKO का सिद्धान दिनके द्वारा दिया गया था चलिए next question Question number 10 आपकी स्क्रीन पर है बताइए क्या होगा answer Question है सिच्छा को बालकिंदरत बनाने के लिए निम्र में से क्या बदलाव जरूरी है आप बनाएए सी सी ए चाइल्ड सेंटर्ड एजूकेशन बताइए बालकिंद्र सिच्छा बनाएए सिच्छारती किंद्र सिच्छा बनाएए अगर आप सी सी करते हैं एक और होता है सी सी का मतलब सिच्छा बालकिंद्र सिच्छा के अंत्रगत क्या है रचनात्मक मुल्यांकनों से योगात्मक मुल्यांकन की और ठेक लग रहें यह बात। यहां पर नहीं करायाता है, रोट मेमरेशन पर इतना ज्यादा ध्यान नहीं दिया जाता है, यहां पर इनोवेशन की बात की जाती है, नवाचार की बात की जाती है, एक्स्प्लोरेशन, अनुशंधान, खुच की बात की जाती है, और डिस्कस की बात की जाती है, चर्चा की किया जाता है क्रिया आधारित अधिगम की बात की जाती है लेकिन कंटस्तिस्मरण की बात तो नहीं की जाती है खोजी अधिगम से ब्याख्यान विदी की और देके खोजी अधिगम बिल्कुल अच्छा है लेकिन ब्याख्यान विदी यह सबसे ओल्डेस्ट मेथड़ भी कहा जाता है इसके अंद्रकत यह जो ब्याख्यान विदी होती है यह सीसी ना होकर यह कैसी होती है अध्यापक किंद्रेत होती है यानि कि टीचर सेंटर बोल सकते हैं इसको क्या बोल सकते हैं तो टीचर सेंटर एजूकेशन टीची बोल सकते हैं इसको तो टीची होती है ओल्डेस गवा ट होता अगर अल्टा होता मानीकी करत से लचीला होता थीक होता आपका जो स्लेवस है करीकुलम है हो आपका स्टेंडडर इज ना होकिएciones होना चाहिए और अगर बे लिएक डनी करीकुलम हो 만 अगर एक करीकुलम होना 1018 कि लिए क्या वदलाव ज़ूरी है कंठस्त स्मर्ड से इसमर्डा कृ्रिया अधारित बना सकते हो यह कंठस्त 2 स्मर्ड को अठादीजिए और आप क्या कर दिजिए एविल कर दिजिए activity based learning कर दीजे तो second option से ही हो जाएगा रचनात्मक मुल्यांकन से योगात्मक मुल्यांकन नहीं होगा रचनात्मक होता है formative assessment योगात्मक होता है summative assessment आपका होना चाहिए formative assessment होना चाहिए formative assessment का मतलब होता है रचनात्मक मुल्यांकन का मतलब होता है during the study, study के दोरान जो मुल्यांकन किया जाता है एफे बुलते हैं साल के जो अंत में किया जाते हैं उसको बुलते हैं ऐसे यानिके समेटिव असेस्वेंट योगात्मक मुल्यांकन कहते हैं, तो यह क्या होगा आपका सैकेंड वाला बिल्कुल सही हो जायगा चले next question देख लेते हैं चले next question आपके screen पर है Howard Gardner का बहुद्धी बात का सिध्धान्त Howard Gardner के बुद्धी के बारे में विचारों के अनुसार देखे Howard Gardner की बात करें तो इन्होंने बहुद्धी का सिध्धान्त दिया था बहुद्धी का सिध्धान्त क्या दिया था इनोंने बहुवद्धी का सिध्धान्त दिया था और इनोंने multiple intelligence theory धीती और उसको कितने प्रकार का बताए था आठ प्रकार की intelligence बताए थी आठ प्रकार की बुद्धीओं की इनोंने बात की थी सब से पहले अगर बात करें तो इन्होंने जो बात की थी mathematical logical farkmagatti गड़त तार्किक बुद्धी की इन्होंने बात कि थी दिन्ट्राइन सं arbeitet में बुद्धी की बात की थी naturalistic कानने इंट सारेन भुद्ध यों कि बद्ध को उन्हों कि बात कि थी तो इस सारी बद्धियों की इस बात किती फमेला कर वह बनी इन्हों ऑफ समझने की चमते संगीत में बद्धी होती है संगीत ऑं प ले को समझ सकते हैं, ताल को समझ सकते हैं, और स्वर को समझ सकते हैं, ले ताल स्वर की बात आएगी तो संगीत मैं बुद्धी होगी, आप एमोसंस को नहीं कर सकते, इमोशनल इंटलियंस की उसके लिए चरूत होगी, बुद्धी तीन प्रकार है, बिसलेशनात्मक, सरजनात तो आठ प्रकार के बुद्धियों के बारे में बात की गई है अपने आप में बिविद्धियों के स्क्रीन पर लगा या यह राइट आंसर किया होगा क्या होगा लगा ये राइट अंसर बहुत आसन सवाल है इस्टेटमेंट देरका है एक अध्यापिका को विद्यारतियों को किसी समस्या पर कारे करते समय अपने विचारों के मौफ़ि की काण के लिए प्रोसाहित करना चाहिए थीख लुए उपर भी बात की गई आई तो सही है बीवी सही है यानि कि आर सही है आरएक सही व्यक्या कर रहा है तो फ़र्स्ट अप्शन ही हो जाएगा ए और दौनों सही है और एक सही व्यक्या कर रहा है क्लियर है चलिए नेक्स्ट कोशन अचान सवलता कि चलिए भई कौन सा होगा सही जवाब बताईए हलो कि चलिए भई नेक्स्ट क्या रहा है क्या रहा है क्या है क्या रहा है कि चलिए नेक्स्ट क्वेशन क्या होगा पताईए एक अध्यापिका प्रचलित सामाजिक जेंडर संबंदी रूड़ व्यक्ताओं को कैसे भाव हीन बनाद्व सकती है अध्यापिका प्रचलित सामाजिक जेंडर संबंदी रूड़ व्यक्ताओं को कैसे प्रभाव हीन बना सकती है तो देखिए जो जेंडर वाइस देखने को मिलता है लेंगिक बच्छपाद देखने को मिलता है जेंडर स्टेरियो टैप्स देखने को मिलते हैं पुरानी प्रंप्रहें देखने को मिलती है जो हमारे पुर्खोंने चली आ रही है कि लड़का तो इंजिनियर बनेगा डॉ देंगे खाना बनाइंगी तो यह क्या है गढ़से बाहर नहीं निकलेंगे घूंगत में रहेंगी तो यह क्या है वारे Hangg stereotypes है रोड़ गत्रमपरा हैं जो की चलिए आ रही है देकने को मिलता है लेंगे क्छ पाचपात देखनेको मिलता है तो इसको कैसे प्रभावीन करेगी टीचर अपनी क्लास्रोम के अंदर कम से कम तो देखे यहां सुनिश्यत करके कि खेल सत्र में लड़कियां सिर्फ बैडमिंटन खेले और लड़के सिर्फ तो यहां तो जेंडर देखने को मिलता है अगर आप लड़कियों को बैडमिंटन क क्रिकेट दौनों खिलाते लड़कों को भी दौनों खिलाते तो यहां पर देखने को नहीं मिलता तो यहां तो प्रभावी नहीं हो रहा है जब कि प्रभावी हो रहा है तो यह सुनिश्यत करके लड़कियों को अध्यापक करने और उनकी मदद करने के लिए अवसर मिले मत स्टेरियोटाइप देखने वी घंद्रों को संघीत नत्य पांक कलन्द पृत्युगताओं में भाग लेने के लिए कहना चाहें लड़का हो या लड़की हो कोई फरक नहीं पढ़ता है उन्हें संगीत भी सिकाईए, नत्र भी सिकाईए, पाक कला भी सिकाईए, क्रिकेट भी खिलाईए, बेडमिंटन भी खिलाईए, फुटवल भी खिलाईए, बॉलीवल भी खिलाईए, एथलिट भी बनाईए, रनिंग भी कराईए, सब कुछ यहां जो काम लड़का करेगा व क्लियर एक निए भी एक लिए नेक्स्ट कोशन अगर जो चलिए नेक्स्ट कोशन है रिद्यार्थियों में समाल उचनात्मक चिंतन को भड़ावा देने के लिए महत्पून है कि निबल के तेहतु प्रचोर अवसर प्रदान किये जाए समाल उचनात्मक चिंतन यानि क्रिटिकल धिंकिंग की बात की गई यह बड़ावादेने के लिए महत्पून है कि निबल के तो प्रचोर अवसर दिये जाएं तो विसाय वस्तु का कंटस्ति करण आप रोट मेमोरेशन की बात नहीं करेंगे बच्चा यहां चिंतन नहीं करने करेगा करेगा चीजों को नकल करने की कोस्तिस करेगा एक तरीके से आप साँक। और है है जैसे हमोते हमो डायवर्जैंट तो divergent thinking क्या होगा divergent thinking देखने को मिलेगा अब सारी चिंतन आपको देखने को मिलेगा एक होता है अभिसारी चिंतन जिसे हम convergent thinking जो कि आपका गलत होता तो third और fourth सही है जो कि option number किस में दे रखे हैं फूर्थ वाले में दे रखे हैं थार्ड और फूर्थ विल्कुल सही होंगे इस सवाल के अंसर क्लियर है भई चलिए next question एक सरचनावादी कच्छा में क्लास्रोम के अंद्रगत अध्यापेका किस पर जोर देगी अध्यापेका रचनात्मक मुल्यांकन मानक संदर्वित मुल्यांकन या योगात्मक मुल्यांकन रचनात्मक मुल्यांकन की बात करें तो फॉर्मेटिव, फॉर्मेटिव असेस्मेंट, योगात्मक मुल्यांकन की बात करें, तो यह होगा, समेटिव असेस्मेंट, इस्टेंडर्डाइज होगा यह, तो इस्टेंडर्डाइज आपका मुल्यांकर नहीं होना चाहिए, फ्लेक्सिवल होना चाहिए, मानक संदर्वित नहीं होना चाहिए, योगात्मक नहीं होना चाहिए, समेटिव नहीं होना चाहिए, समेटिव होता है, टर्मेंड एक्जाम् formative assessment होता है इसके अंदर बात की जाती है formative के अंदर during the study during the study जो भी आपका होता है वो क्या होता है formative assessment होता है इसके अंदर के दर बात करें नवाचार की बात की जाती है संबाद की बात की जाती है खोज की बात की जाती है कलपना की बात की जाती है तो यह सारे किसके अंतरगत आ जाते हैं तो यह की आंसर सही होगा रचनाइत्मक मुल्यांकन सर्राचनवाधी क्लास्रूम के अंदर देखने को अपको मिलता है क्लियर है तो यह भी आंसर सही होगया होगा अपका छले next question लगा यह क्या होगा समाबिसी सिच्छा इंक्लूजिव क्लास्रूम की अंतरगत भिवित जरियों का निस्कासन परवल देती है तो किस परवल देगी समाबिसी कच्छा की बात करें इंक्लूजिब क्लास्रूम की बात करेंगे तो इंक्लूजिब क्लास्रूम की अंतरकत आप किसको हटाने की कोसिस करेंगे आप लेवलिंग नहीं करोगे पहली बात तो इस लेवलिंग नहीं करेंगे रेंकिंग नहीं करेंगे डिस्क्रिमिनेशन नहीं करेंगे पर्थक्की कर कि वाता है रेप्रेजेंटेशन आप कर सकते हैं अभीवक्ति कर सकते हैं सल्लगनता होनी चाहिए भेदवाव नहीं होना चाहिए समावेसी कच्छा के अंतरकत भेदवाव कताई अंसर नहीं हो सकता आपका कि चलिए नेक्स्ट कोशन अब क्या होगा क्वेशन है एक ऐसी कच्छा में जिसमें विविद सामाजिक आर्ठिक पर वेश्ण जो रहे हैं तो हम उनको एक धरोवर की रूप में मानके चलेंगे और यह हमारी सांस्कृतिक धरोव रहे जो कि उसी सोशियो एक्नोमिक वैग्राउंड से जो चाथर आ रहे हैं वह हमारी एक संस्कृतिक धरोव Tales और आमीर के वच्चे भी मिलेंगे Greek कहरीब के वच्चे भी देखने को मिलें चाहिए यह बिल्कुल बात ठीक लग रही है फ्रबल समय से स्मंधित विद्यार्थियों को अलगाव की भावना नहीं होनी चाहिए सब्सक्राइब को बलाबवा तो कि समझ में आ रहा है कि निया आप लोगों को नेक्स्ट कोशन है दरश्टबाधित विध्यारतियों के सवल समावेशन के लिए अध्याप्र को क्या करना चाहिए ऐसा विध्यारति है जो दरश्टबाधित है विज्वली एंडिकप डूब रोट सकते हैं तरीके से जिसको देखाई नहीं देता तो आप उसके लिए audio cassette का use कर सकते हैं touch and feel material का use कर सकते हैं जसको छू कर वो पहचान सके चीज़ों को इनका use कर सकते हैं lecture method उनके लिए काफी अच्छा माना जाता है मौखी की करण परवली आप उनको बता सकते हैं तो अवदार्णाओं की ब्याख्या के लिए चित्रों का प्रियोक करना चाहिए चित्रों का प्रियोक करने से कोई फायदा नी क्योंकि उसको दिखाई नहीं दे रहा द्रश्ट बादित है visually handicapped है तो वहां समस्या हो जाएगी इसका कोई फायदा नी होगा सभी प्रकार की लिके सामग्रियों को मौकिक रूप से प्रस्तुत करना चाहिए लिखने से अठाकर आप बरवली आप उन चीजों को प्रस्तुत करते हैं तो बिल्कुल ठीक मानी जाएगी विद्यारती से बात करते समय हातों को खूब इस्तमाल करना चाहिए ये तो कोई मतलब नहीं है बिद्यारती को देख ही नहीं रहा है तो टीचर हातों को कितना भी घुमाता रहे फैलाता रहे कोई फैदा नहीं होगा दिखाए जा रहे वीडियो की उपसीड सकते देना चाहिए वीडियो का उपसीड सकते देने फैदा क्या है जब उसको दिखाई नहीं दे रहा तो वीडियो का कोई फायदा नहीं होगा अगर यहां ओडियो की बात होती तो ठीक रहता तो यह विल्कुल सही होगा सभी प्रकार की लिक्स सामगरियां को मौकिक रूप से प्रस्तुत करना चाहिए क्लियर है चलिए नेक्स्ट कोशन तो चलिए बाकी के कोशन को कल की क्लास में कर लेंगे आज की क्लास में इतना ही रहने देते हैं बहुत होगे कोशन ठीक तो अगर आप लोग चैनल को सब्सक्राइब अभी तक नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजेगा वीडियो को सेयर कर दीजेगा क्योंकि यहां पर ही है जो आपको classes मिलती है और ऐसे questions कराई जाते हैं जिनका मतलब होता है जो एक्जाम relevant होते हैं एक्जाम में पूचे गए question है इनको करके जाओगे तो फिर पेपर में आपको बहुत ज्यादा बड़ा फायदा देखने को मिलेगा बाकि आपकी Hindi, English और Math की classes भी आपकी स्टार्ट हो चुकी है उनको अभी आप फायदा लेते रहीगा उनको भी लेते रहीगा मिलते है नेक्स्ट वीडियो में